हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से TVL Coaching के इस यूट्यूब पर में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में जो है हमेशा की तरह छोटा बम और बड़ा धमाका की तरह जो है इसमें जो है कुछ क्वेश्चन को लेकर आए हैं। ये भी जो है क्वेश्चन आपके टाइम एंड डिस्टेंस यानी कि समय और दूरी चैप्टर से ही है। और ये जो है क्वेश्चन इसको जो जिस प्रकार हम लोग कॉन्सेप्ट और ट्रिक दोनों को साथ साथ देखकर चल रहे हैं, उसी प्रकार इसको भी हम लोग पहले कॉन्सेप्ट के तहत बनाएंगे और उसके बाद जो है ट्रिक के तहत जो है काफ़ी जल्दी इसको बनाने का प्रयास करेंगे। तो I hope आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि ये भी जो वीडियो होने वाला है आपके एग्जाम के व्यू से, I T I entrance exam के व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्योंकि ये भी जो क्वेश्चन है आप देख सकते हैं, प्रैक्टिस सेट वगैरह मारे होंगे आप, किए होंगे प्रैक्टिस सेट वगैरह, तो उसमें इस तरह के क्वेश्चन काफ़ी बार इसको देखे होंगे। तो I hope आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। कि चलिए तो शुरू करते हैं और देखते हैं हमारा जो है क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन को देख पा रहे होंगे, तो आपका बोल रहा है क्या कि मनोज अपने घर से विद्यालय तीन किलोमीटर पर आवर की चाल से जाने पर पाँच मिनट देरी से पहुंचता है। यानी कि मनोज जो है अपने घर से विद्यालय जा रहा है तो तीन किलोमीटर पर आवर की चाल से जा रहा है तो वो आपका पाँच मिनट देरी से पहुंचता है विद्यालय। ओके, यदि वह चार किलोमीटर पर आवर की चाल से चले तो विद्यालय के समय से पाँच मिनट पहले ही पहुंच जाता है। यदि वो आपका चार किलोमीटर पर आवर की चाल से चलता है तो वो जो विद्यालय पहुंचता है वो पाँच मिनट पहले, यानी कि जो समय था उससे पाँच मिनट पहले ही पहुंच जाता है। अब आगे क्या बोल रहा है कि पहुंच जाता है तो उसके घर से विद्यालय की दूरी क्या है ये आपको फाइंड आउट करना है। तो मान लीजिए ये आपका, ये आपका मोह, मोहन है ना, या मनोज है, मनोज का घर है, क्या है आपका घर है ये मनोज का। ओके, अब ये यहाँ से जो है आपका यदि तीन किलोमीटर पर आवर के चाल से चलता है तो ये आपका, ये आपका इसका विद्यालय हो गया और ये विद्यालय हो गया। अब देखिए यहाँ पे जब ये विद्यालय हो गया तो इसके बीच की दूरी जो है आपको नहीं दे रखा हुआ है, यही आपको फाइंड आउट करना है। तो इसको एक्स मान लीजिए, क्या मान लीजिए, एक्स मान लीजिए। ये जो है हम पहले कॉन्सेप्ट से बनाने का इसको बता रहे हैं कि कॉन्सेप्ट के द्वारा इसको कैसे बनाया जाता है। इसके बाद जो है हम इसको ट्रिक से बनाएंगे, काफ़ी यानी कि दो तीन सेकंड में ही क्वेश्चन जो है आपका बन जाएगा ट्रिक के तहत। लेकिन कॉन्सेप्ट पहले समझ लेते हैं ताकि जो है आपका कॉन्सेप्ट हमेशा क्लियर रहे और मालूम रखे कि आखिर ये क्वेश्चन बोल क्या रहा है। तो तीन किलोमीटर पर आवर की चाल से जाता है तो आपका समय पर नहीं पहुंचता है, वो क्या कब पहुंचता है, पाँच मिनट देरी से। यदि आपका चार किलोमीटर पर आवर की चाल से जाता है तो पहुंचता है क्या आपका पाँच मिनट पहले ही पहुंच जाता है। तो आप यदि यहाँ पे देखिएगा तो एक से जो है आपका दूरी है, तो आप यहाँ पे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यदि लिखने का प्रयास कीजिएगा तो आपका पहले क्या बोल रहा है कि तीन किलोमीटर पर आवर की चाल से पाँच मिनट देरी से पहुंचता है। यानी कि ये जो है इसके जो घर से विद्यालय जाने का जो समय है आपका, मान लीजिए समय निकालना है तो समय बराबर आपका क्या होता है, दूरी बटा चाल होता है। क्या होता है, समय बराबर बराबर आपका दूरी बटा चाल होता है। तो दूरी और बटा चाल, तो दूरी आपका पहिलका के लिए कितना है, एक्स है, तो आपका एक्स ही ले, ले लेंगे और बटा में आपका क्या कर देंगे, चाल क्या है पहिलका के लिए तीन किलोमीटर पर आवर, तो तीन किलोमीटर आपका पर आवर गया हो, हो गया। ओके, तीन बटा में ले लिए तो ये जो है आपका समय हो गया। लेकिन इस समय से यदि जा रहा है तो वो पाँच मिनट देरी से पहुंचता है। क्या होता है, पाँच मिनट देरी से पहुंचता है, यानी कि समय पर नहीं पहुंचता है, पाँच मिनट लेट पहुंचता है। तो यदि ये समय में यदि पाँच मिनट को हम लोग क्या कर दे, घटा दे, यानी कि पाँच मिनट को इसमें से माइनस कर दे, तो जो आएगा वो आपका मेन टाइम आएगा। यानी कि ये जो समय था, इस समय से ये जो आपका मनोज लड़का है, मनोज अपने घर से विद्यालय जा रहा है तो पाँच मिनट देरी से पहुंच रहा है। यानी कि ये जो समय है, ये जो समय विद्यालय का जो समय था उससे पाँच मिनट एक्स्ट्रा यानी कि अधिक ले रहा है। लेकिन यदि आप माइनस कर दीजिएगा पाँच मिनट इसमें से, इस समय में से, तो आपका जो आएगा वो विद्यालय जाने का जो आपका जो विद्यालय का जो टाइम है, फिक्स टाइम है, वो आपका फिक्स टाइम हो जाएगा। ये आपका फिक्स टाइम हो गया। ओके, अब इसको बराबर में लिखिए। दूसरे स्टेप में बोल रहा है कि चार किलोमीटर पर आवर के चाल से ज़्यादा है, तो इसके लिए जो समय होगा, इसके लिए भी तो जो है दूरी उतना ही है ना है, तो इसके लिए जो समय निकलेगा वो आपका एक्स बटा, यानी कि समय बराबर दूरी और बटा चाल, तो चाल कितना है चार किलोमीटर, तो चार ले लेंगे बटा में। तो ये जो समय है, ये भी समय जो पहुंच रहा है वो पाँच मिनट इसमें पहले ही पहुंच रहा है, यानी कि ये जो समय है इससे, इस चाल से या, या इस समय से जब जा रहा है तो ये जो समय है वो पाँच मिनट कमे हो जा रहा है। क्या हो जा रहा है, कमे हो जा रहा है। किससे, वो जो फिक्स टाइम है स्कूल का उससे। तो फिक्स टाइम से पाँच मिनट पहले यानी कि कम हो जा रहा है, यानी कि ये फिक्स टाइम से पाँच मिनट कम का समय है। यदि हम इसमें पाँच मिनट जोड़ दें तो ये फिक्स टाइम हो जाएगा। तो आप यदि यहाँ पे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देखिएगा तो यहाँ पे ये भी फिक्स टाइम और ये भी फिक्स टाइम दोनों एक दूसरे के इक्वल हो गए, तो दोनों को एक दूसरे के इक्वल कर दिए। लेकिन यहाँ पे जो है थोड़ी सी बात को यहाँ पे देखना आपको अति आवश्यक है। ये जो है यहाँ पे हम देखेंगे तो ये जो है आपका पाँच मिनट में दे रखा हुआ है और ये भी मिनट में, लेकिन ये जो है आपका किलोमीटर पर आवर में जो चाल है दे रखा हुआ है और ये भी यहाँ पे चाल जो है आपका किलोमीटर पर आवर में दे रखा हुआ है। इसलिए आप इन समयों को जो है मिनट को आप घंटा में चेंज कर लीजिए। तो घंटा में चेंज कर लेंगे, यानी कि घंटा में चेंज करने के लिए आपको क्या करना होगा, साठ से भाग करना होगा। तो इधर भी आपका मिनट को घंटा में चेंज करने के लिए आप साठ से भाग कर लीजिए। ओके, तो I hope आप यहाँ पे समझ गए होंगे। ये जो है आपका फिक्स समय हो गया स्कूल का और ये भी आपका फिक्स समय हो गया, दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं तो दोनों एक दूसरे के इक्वल हो गए। अब क्या करना है भाई, अब तो सॉल्व करना है, सॉल्व कर लीजिए। तो कैसे करेंगे सॉल्व, आप यहाँ पे देखिएगा तो यहाँ पे एक्स बटा तीन है तो एक्स बटा तीन हो गया, और ये जो है एक्स बटा चार है इधर आएगा तो आपका माइनस में एक्स बटा चार हो जाएगा। ओके, इधर इक्वल टू में आपका क्या है पाँच बटा साठ है, और ये जो है माइनस में पाँच बटा साठ है, इधर जाएगा तो प्लस में पाँच बटा साठ हो जाएगा। क्या हो जाएगा, प्लस में पाँच बटा साठ हो जाएगा। अब यहाँ पे एक स्टेप नहीं दिखेगा नीचे, तो इसको ऐसे कर लेते हैं और यहाँ पे जो है क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप इसका एलसीएम ले लीजिए, ले लीजिएगा तो तीन चार का एलसीएम क्या हो जाएगा, तीन चौका बारह हो जाएगा, तीन चौका बारह तो फोर एक्स हो जाएगा, ऊपर में माइनस है तो माइनस चढ़ते हैं बारह तो थ्री एक्स जो है ऊपर में हो जाएगा। इधर देखेंगे तो ये आपका साठ और साठ का एलसीएम कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा, और ऊपर में पाँच और फिर प्लस में पाँच हो जाएगा। कितना हो जाएगा, पाँच प्लस पाँच। यहाँ पे यहाँ में क्या हो जाएगा, यहाँ पे फोर एक्स में से थ्री एक्स घटेगा तो सिर्फ आपका एक्स बचेगा, बटा में आपका बारह है तो बारह, यहाँ पे पाँच पाँच दस और यहाँ पे बटा में आपका साठ। ये क्या हो जाएगा, कितना बार में कैंसिल आउट हो जाएगा, बारह पच्चीस साठ, पाँच बार में कैंसिल आउट, और ये पाँच को कितना बार में इसको कैंसिल आउट करेगा, दो बार में। तो यहाँ पे जो एक्स निकल कर आएगा वो आपका दो निकल कर आएगा, और ये क्या निकल कर आएगा, दो किलोमीटर या मीटर, दो किलोमीटर। क्यों, क्योंकि ये सारे किलोमीटर पर आवर में आपके चाल दे रखे हुए हैं, इसलिए जो है आपका दो किलोमीटर यानी कि घर से विद्यालय की जो दूरी थी वो आपका दो मीटर हो गई। तो I hope आप इस क्वेश्चन को समझ पा रहे होंगे, इसके कॉन्सेप्ट वाला जो आपका तरीका था वो आप इसको समझ पा रहे होंगे। नहीं समझे हैं एक बार और। अब हमने क्या किया था, जो आपका ये एक दूरी है यदि तीन किलोमीटर पर आवर की चाल से जा रहा था तो जो समय जो लग रहा था वो पाँच मिनट देरी लग रहा था, तो इसका जो समय लग रहा था वो आपका क्या हो जाएगा, दूरी बटा चाल। तो दूरी बटा चाल यानी कि एक्स बटा तीन जो है समय लग रहा था, लेकिन ये फिक्स जो आपका टाइम है स्कूल का उससे क्या है पाँच मिनट देरी है, लेकिन आप माइनस कर लीजिएगा पाँच मिनट तो ये जो है आपका फिक्स मिनट, फिक्स जो है टाइम हो जाएगा। लेकिन आगे स्टेप में देखिएगा तो आगे स्टेप में आपको एक और कंडीशन दे रखा हुआ है, क्या दे रखा हुआ है, चार किलोमीटर पर आवर के चाल से चार रहा है तो आपका आ, समय जो लग रहा है पाँच मिनट पहले पहुंच जा रहा है, यानी कि पाँच मिनट कम ही लग जा रहा है। तो कम लग जा रहा है तो इसको आप देखिएगा तो इसका जो समय निकल के आएगा वो आपका दूरी बटा चार यानी कि एक से बटा चार, ये जो है इसका समय हुआ, लेकिन इससे जो है पाँच मिनट पहले ही जो है कम लग गया है, वो भी फिक्स टाइम से। फिक्स टाइम यानी कि जो समय था स्कूल का उससे पाँच मिनट कम लगा है। तो आप इस समय में पाँच मिनट ऐड कर लीजिएगा तो जो आएगा वो आपका फिक्स टाइम हो जाएगा। ये भी फिक्स टाइम, ये भी फिक्स टाइम, दोनों एक दूसरे के इक्वल हो गए। तो जब दोनों एक दूसरे के इक्वल हो गए तो इसको आप कैलकुलेट कीजिएगा तो जो आएगा यानी कि एक्स का मान आएगा और वो जो आएगा वो आपका दो किलोमीटर पर आवर आएगा। तो I hope आप इस जो है क्वेश्चन को समझ पाएंगे, इसका कॉन्सेप्ट वाला जो है तरीका है आप समझ पाएंगे। तो चलिए अब इसके कॉन्सेप्ट के बाद ट्रिक देख लेते हैं कि आखिर इस क्वेश्चन यानी कि इस टाइप के क्वेश्चन के लिए आखिर ट्रिक कैसा होता है, उसको उस ट्रिक पर ट्रिक पर कैसे बनाते हैं। तो चलिए ट्रिक देख लेते हैं। पहले इसको जो है स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, थोड़ा हम इसको मिटा भी लें।
चलिए स्क्रीनशॉट हो गया होगा तो इसको हम पहले मिटा लेते हैं। तो इसमें यदि दोस्तों इस तरह का जब भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो आपसे दूरी निकालने के लिए बोलेगा। क्या बोलेगा? दूरी निकालने के लिए, यानी कि जो है घर से विद्यालय की दूरी, यानी कि इस टाइप का जो है डिस्टेंस यदि आपको निकालने के लिए बोलेगा तो इसका जो ट्रिक जो बनकर आता है वो आपका दूरी बराबर दोनों चाल जो है आपका दोनों चाल, दोनों चालों का गुणनफल, क्या होता है? गुणनफल, और बट्टा में दोनों चालों का अंतर, क्या होता है दोस्तों? दोनों चालों का अंतर, दोनों चालों का अंतर। अब देखिए, और आ, और इसके बाद जो हो जाता है वो आपका गुना में समय जो होता है, टाइम जो दे रखा हुआ है पाँच मिनट देरी और पाँच मिनट पहले, इन दोनों समयों का योगफल होता है। क्या होता है? समयों का योग, क्या होता है? समयों का योग। ओके, अब देखिए आपको यही ट्रिक सिर्फ याद रखना है। दोनों चाल, दो गो चाल है, पहला तीन किलोमीटर से चल रहा है तो आपको पाँच मिनट देरी से पहुंचा रहा है, चार किलोमीटर पर आवर की चाल से चल रहा है तो पाँच मिनट पहले ही पहुंचा रहा है। तो आपका दोनों चाल जो है तीन किलोमीटर और चार किलोमीटर के रूप में दे रखा हुआ है, तो आप यहाँ पे दोनों चाल यानी कि तीन गुने चार कर लीजिए, गुणनफल लिखा है इसलिए तीन गुने चार, दोनों चालों का अंतर तीन और चार का अंतर तो आपका क्या है, तीन और चार का अंतर एक है तो एक ले लीजिए, और गुना में समयों का योग, तो समय जो है आपका पाँच मिनट और यहाँ पे पाँच मिनट कितना है, दस मिनट। लेकिन ये दस मिनट जो हो जा रहा है वो आपका मिनट में है, लेकिन ये सारे जो चीज़ें हैं ये सभी किलोमीटर पर आवर में है, यानी कि घंटा में दे रखा हुआ है, इसलिए आपको इस मिनट को भी जो है घंटा में चेंज करना होगा। तो इसको भी आप घंटा में चेंज कर लीजिए, यानी कि दस बट्टा क्या कर लीजिए, साठ कर लीजिए, साठ कर लीजिएगा तो जो आएगा वो आपका ये जो है आपका घंटा में हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से आप देखिएगा तो ये जीरो से जीरो कैंसिल, तीन दूना छः, दो दूना चार, पूरा कट कर एक लाइन में आपका आंसर आ गया दो किलोमीटर। क्या हो गया, दो किलोमीटर। यही जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो I hope आप यहाँ पे कॉन्सेप्ट और ट्रिक दोनों देख लिए होंगे, दोनों समझ चुके होंगे और ये जो है आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो चलिए एक और क्वेश्चन जो है इस पे कर लेते हैं, उसके बाद जो है इस सेशन का the end कर लेंगे। ओके, चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो दोस्तों इसी टाइप के यदि अगले प्रश्न की बात की जाए तो अगला प्रश्न आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ये आपका क्वेश्चन नंबर टू है। बोल रहा है क्या कि सोहन घर से रेलवे स्टेशन तीन किलोमीटर पर आवर की चाल से से जाने पर जो है पंद्रह मिनट देरी से पहुंचता है। यानी कि सोहन एक लड़का है जो अपने घर से जो है रेलवे स्टेशन जा रहा है, तो वो यानी कि तीन किलोमीटर पर आवर की चाल से जा रहा है तो पंद्रह मिनट देरी से पहुंचता है। यदि वह चार किलोमीटर पर आवर की चाल से चले तो रेल रेल खुलने के समय से पंद्रह मिनट पहले ही पहुँच जाता है तो उसके घर से स्टेशन की दूरी क्या है, ये आपको फाइंड आउट करना है। यानी कि जो है आपका रेल खुलने का जो समय है उससे जो है आपका पंद्रह मिनट पहले पहुँचता है और उसके बाद पंद्रह मिनट देरी से पहुँचता है। तो ये आपको दे रखा हुआ है, तो ये भी जो है क्वेश्चन इसी पे डिपेंड है। यानी कि इसमें भी जो है आपका फॉर्मूला या आपका जो है ट्रिक या आपका जो बोलिए तो कॉन्सेप्ट जो यूज होगा वही कॉन्सेप्ट यूज होगा जो इसके पहले वाले जो है क्वेश्चन में हम लोग किए थे। तो चलिए शुरू करते हैं और देख लेते हैं। तो हम लोग मान लेते हैं क्या कि ये सोहन का घर है, क्या है, सोहन का घर है, और ये यहाँ से स्टार्ट करता है जाना और कहाँ तक जाना है आपका रेलवे स्टेशन, यानी कि ये आपका जो केंद्र हो गया, ये आपका रेलवे स्टेशन हो गया, यानी कि स्टेशन हो गया। तो ये आपको यहाँ से यहाँ तक की ही दूरी जो है आपका एक्स मीटर मान लेते हैं, क्योंकि नहीं ज्ञात है और इसी को आपको फाइंड आउट करना है, तो एक्स किलोमीटर आप इसको मान लीजिए। ओके, अब जो है आपका घर से यदि आपका तीन किलोमीटर पर आवर के चाल से जा रहा है, तीन किलोमीटर पर आवर के चाल से जा रहा है, तो आपका पंद्रह मिनट देर पहुंचता है, यानी कि पंद्रह मिनट जो है आपका लेट पहुंचता है। यदि आपका चार किलोमीटर पर आवर के चाल से जाता है तो आपका जो पहुंच जाता है वो पंद्रह मिनट पहले पहुंच जाता है। क्या होता है, पंद्रह मिनट पहले ही पहुंच जाता है। तो हमारा कॉन्सेप्ट क्या था कि आपका जो आ, हम लोग क्या कर रहे थे कि ये जो है आपका निश्चित जो समय था, यानी कि रेल का खुलने का जो समय था उसको हम लोग फाइंड आउट कर, कर रहे थे। तो यानी कि रेल का खुलने का समय कैसे ज्ञात करेंगे, यहाँ पे समय इक्वल टू आपका क्या होता है, दूरी बटा चाल होता है। तो दूरी आपका क्या माने है, एक्स में माने हैं, तो आपका दूरी हो जाएगा एक्स, और चाल पहिलका के लिए तीन किलोमीटर पर आवर है, तो तीन किलोमीटर पर आवर बटा में तीन लिख दिए। ओके, अब जो है ये इतना समय से जा रहा है तो पंद्रह मिनट देरी से पहुंचता है। तो यदि हम पंद्रह मिनट देरी से पहुंचता है, यदि हम इसमें पंद्रह मिनट घटा ले, यदि इसमें से पंद्रह मिनट घटा ले, तो जो आपका आएगा वो आपका रेल खुलने का समय आएगा। अब देखिए ये आपका रेल खुलने का समय है और इक्वल टू में आप एक और देख रहे हैं कि चार किलोमीटर पर आवर के साथ जा रहा है तो पंद्रह मिनट जो है आपका पहले ही पहुंच जा रहा है, तो आपका इसका जो है समय हो जाएगा एक्स बटा चार, और इसका जो है आपका पंद्रह मिनट पहले पहुंच रहा है चूंकि, तो पंद्रह मिनट पहले पहुंच रहा है, तो यदि आप इसमें पंद्रह मिनट जो है आप ऐड कर लीजिएगा, जोड़ लीजिएगा, तो ये जो है क्या हो जाएगा आपका निश्चित समय हो जाएगा, यानी कि जो आपका रेल का खुलने का जो समय था वो हो जाएगा। तो ये भी आपका रेल खुलने का समय है और ये भी आपका रेल का खुलने का समय है, यानी कि दोनों एक दूसरे के इक्वल हो गए। और यही हम लोग तो कॉन्सेप्ट वाले मेथड में कर रहे थे। अब जब कॉन्सेप्ट वाले मेथड में हम लोग इतना कर रहे, ले रहे थे, तो इसके बाद भी हम लोगों का सिर्फ एक्स का मान जो है ज्ञात करना था और आप आसानी से हम लोग क्या कर लेते थे, ज्ञात कर लेते थे। चलिए अब यहाँ पे देखेंगे तो ये पंद्रह मिनट में है और ये भी आपका मिनट में है। यदि इसको आपको घंटा में चेंज करना होगा, क्यों, क्योंकि ये भी आपका जो है किलोमीटर पर आवर में है, किलोमीटर पर आवर में है आपका चार जो है किलोमीटर पर आवर में दे रखा था, देख लेते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वेश्चन में दिया है, और ये भी तीन किलोमीटर पर आवर आपका क्वेश्चन में दे रखा हुआ है। तो आप क्या कीजिएगा, इस मिनट को आपको घंटा में चेंज करना होगा, तो घंटा में चेंज करने के लिए क्या करना होगा, आपको साठ से भाग करना होगा। तो साठ से हम लोग क्या कर लेंगे, इधर भी भाग कर लेंगे और इसको भी घंटा में चेंज कर लेंगे, तो साठ से भाग कर लेंगे। अब हम लोगों को क्या करना होगा, ये इधर ये जो है आपका एक्स वाले को एक तरफ कर लेते हैं और ये जो है आपका अचर जो पद है उसको एक तरफ कर लेते हैं। तो जो है आपका एक्स बटा तीन इधर बच रहा है और ये एक्स बटा चार प्लस में है, इधर आ जाएगा तो एक्स बटा चार माइनस में हो जाएगा। इक्वल टू में आपका इधर क्या हो जाएगा, पंद्रह बटा साठ है पहले से, ठीक है, और हई माइनस में चल जाएगा तो इधर क्या हो जाएगा, प्लस में पंद्रह बटा साठ। ओके, आई होप कि आपको दिख रहा होगा। चलिए नीचे भी एक स्टेप बढ़ रहे हैं। ये तीन चार का लघुत्तम आपका बारह हो जाएगा, तीन चौका बारह यानी कि फोर एक्स और माइनस में चढ़ती है बारह यानी कि आपका थ्री एक्स हो गया। इक्वल टू में आपका इधर आपका एलसीएम साठ हो गया और ये आपका पंद्रह और प्लस में फिर आपका पंद्रह हो गया। अब यहाँ से एक और स्टेप बारह बढ़ेंगे तो ये फोर एक्स में थ्री एक्स घट जाएगा तो आपका सिर्फ एक्स बचेगा और बटा में आपका क्या है बारह, इक्वल टू में आपका पंद्रह पंद्रह तीस और बटा में आपका साठ है, तीस दूना आपका साठ हो गया है, दो से बारह कितने बार में कैंसिल होगा, छः बार में, तो ये तिरछा तिरछा गुना हो जाएगा तो आपका यहाँ से आपका एक्स क्या निकाल कर आ जाएगा, ये छः इधर गुना हो जाएगा तो यानी कि एक्स छः किलोमीटर जो है आपको निकाल कर आ जाएगा, यानी कि छः किलोमीटर जो है आपका घर से और स्टेशन के बीच की दूरी है। ओके, तो यहाँ पे सोहन के घर से स्टेशन के बीच की दूरी क्या निकल कर आ गया, छः किलोमीटर, और यही जो है आपसे फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा था। तो ये तो जो, जो हुआ जो हम लोगों का कॉन्सेप्ट वाला जो है तरीका हुआ, लेकिन ट्रिक वाला जो है क्या था, तो ट्रिक से भी हम लोग क्या कर लेते हैं, इसको कर लेते हैं। तो आई होप आप इस सम, इसको समझ गए होंगे। यदि समझ गए हैं तो स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। चलिए हम पहले मिटा लेते हैं, उसके बाद जो है ट्रिक वाला जो है उसको उस पर इसको करते हैं। तो ट्रिक वाले पे हमने क्या बताया था कि ट्रिक वाले में आपको दूरी जब इस तरह का क्वेश्चन में दूरी पूछे तो जब दूरी पूछ रहा है तो दूरी पूछता है तो हम लोग क्या करते थे, दोनों चालों का गुणनफल क्या करते थे, दोनों चालों का एक बार और लिख देते हैं ता, ताकि जो है आपको एक बार और रिवीजन हो जाएगा और आप आसानी से इसको याद कर लीजिएगा कर लीजिएगा। ओके, गुणनफल और बटा दोनों चालों का अंतर, दोनों चालों का चालों का अंतर और यहाँ पे गुना में आपका क्या हो जाता था, समय, यानी कि समयों का योग, यानी कि जो आपका समय जो देरी और पहले दे रखा होगा ना उसको एक जोड़ लीजिएगा। तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, दोनों चाल यानी कि पहले तीन किलोमीटर और उसके बाद चार किलोमीटर, तीन गुना चार हो गया और दोनों का अंतर कितना हो जाएगा वन, तो बाटा में वन कर लेते हैं। और यहाँ पे समय का अंतर, तो समय आप देख रहे हैं पहले पंद्रह मिनट उसके बाद फिर भी पंद्रह मिनट, तो पंद्रह प्लस पंद्रह हो जाएगा। और चूंकि ये मिनट में है तो इसको आपको क्या करना होगा, घंटा में चेंज करना होगा। तो घंटा में चेंज कर लेंगे तो घंटा में चेंज कैसे करेंगे, पंद्रह पंद्रह जोड़ देंगे पहले तीस और तीस बटा इक्यालीस हम साठ से भाग कर देंगे तो आपका तीस बटा साठ हो जाएगा। तो ये आपका घंटा में हो गया। अब ये तीस दूना साठ दो बार में कैंसिल, ये दो दूना चार दो बार में कैंसिल, तो तीन दूना छः यानी कि छः किलोमीटर इस तरह भी जो है आपका आ गया। लेकिन ये जो आया आपका काफ़ी सम, कम समय में और जो है इसमें माथा पीछे जो आपका होता है वो नहीं करना पड़ा। लेकिन कॉन्सेप्ट जो है इसके पहले वाला जो हम कॉन्सेप्ट बताएं, कॉन्सेप्ट से आप बनाइएगा तो जो है आपका जो है चीज़ें आसान हो जाती है और आप कभी भी नहीं भूल पाते हैं। इसको तो आज याद है कल याद नहीं हो सकता है। ओके, तो ये हम सिर्फ इसको ट्रिक इसलिए बताएं कि अब आ, आ, यदि आप कॉन्सेप्ट याद रखिएगा तो ये भी आपको आसानी पूर्वक याद हो सकता है। ओके, तो हम भी जैसे किस प्रकार याद किए हैं, हमको कॉन्सेप्ट इसका मालूम है, इस क्वेश्चन को करने का कॉन्सेप्ट मालूम है, इसके इस क्वेश्चन पे यदि और अधिक ट्रिक अगर निकालना हो तो हम निकाल सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमको कॉन्सेप्ट मालूम है। कॉन्सेप्ट मालूम रहता है तो बच्चे अपने से भी जो है ट्रिक जो है बना पा बना लेते हैं। ओके, तो आप आई होप कि आप हमारी बातों को समझ पा रहे होंगे। यानी कि यदि आपको कॉन्सेप्ट मालूम होगा तो हमारे जैसे ही आप अपने से जो है ट्रिक जो है बना सकते हैं किसी भी क्वेश्चन का। ओके, तो कॉन्सेप्ट बहुत ज़रूरी है किसी भी क्वेश्चन को करने के लिए। तो आई होप आप हमारी बातों को समझ पा रहे होंगे। तो ये जो है हमारा हमारा जो है छोटा सा वीडियो था जो टाइम एंड DISTANCE का था, और इसमें जो है ये पॉइंट, ये क्वेश्चन जो है काफ़ी महत्वपूर्ण होता है किसी भी कॉम्पिटेटिव या किसी भी इंट्रेंस एग्जाम के लिए। आप इंट्रेंस एग्जाम यानी कि प्रीवियस ईयर का जो है आप किए होंगे तो उसमें देखे होंगे कि इस तरह का देरी और पहले वाला क्वेश्चन जो है काफ़ी बार रिपीट हुआ है। तो आई होप आप उसको देखे हैं तो ये आपका जो है काफ़ी वैल्यूएबल होगा, आपको समझ में आया होगा, इसका ट्रिक और कॉन्सेप्ट दोनों अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाएगा और आप आसानी से हमारे वीडियो को देख पाइएगा। ओके, तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, घर पे ही रहिए। कोरोना के इस महामारी में सिर्फ घर पे ही रहकर पढ़ाई कीजिए। ओके, आजकल तो कोई काम धंधा नहीं है, खेत बाड़ी में कोई भी काम नहीं चल रहा होगा क्योंकि सारे चारों तरफ जो है बाढ़ आया हुआ है और चारों तरफ का धान जो है, धान वगैरह सब जो है आपका डूब गया है। तो ये जो है हम लोग यानी कि बिहार के अधिकतर छात्र जो है काफ़ी इस परिस्थिति से गुजर रहे हैं। यानी कि एक तो कोरोना जो है बेहाल किया ही है, उसके बावजूद जो है आपका बाढ़ जो है इतना तंग किया है जिसका मतलब जवाब नहीं है। यहाँ तक कि जो है हमारे घर तीन चार गो जो है जगह के आए थे लोग जो है मतलब मांगने वगैरह नहीं आते थे, उसी तरह आते आते हैं, यानी कि आए थे कल, तो उनको कुछ दिया गया, पैसा भी वगैरह दिया गया और अनाज वगैरह दिया गया। उसके बाद जो है अगले यानी कि हमारे गाछी में जो है थोड़ा सा एरिया शिफ्ट है, वहीं पे उन लोगों को शिफ्ट किया गया, यानी कि कुछ चार पांच परिवार है जो वहाँ पे रह रहे हैं। तो यानी कि बाढ़ से बहुत हम लोगों का यानी कि बिहार के आदमी को बहुत जो है परेशानी है। तो आप सिर्फ घर पे रहिए। और आजकल हमारा मकसद यही था कि जो है आजकल कोई काम धंधा वगैरह नहीं है तो घर पर पढ़ाई कीजिए, अधिक अधिक से अधिक पढ़ाई कीजिए, तभी जो है आप एग्ज़ाम में अच्छा कर पाइएगा। ओके, तो ये हमारे तरफ से कुछ जो है अंदर की बातें थी जो हम बताना अच्छा समझे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।